मेरा नाम प्रार्थना है। मैं अपनी माँ और बहनों के साथ रहती थी और पिताजी को गुज़रे हुए अरसा हो गया था। हालाँकि हमारे पिताजी के एक बड़े भाई थे, जिन्हें हम बचपन से बड़े पापा कहते थे। बड़े पापा हमसे अलग दूसरे शहर में रहते थे और उनके अलावा हमारा और कोई रिश्तेदार नहीं था। वो कभी कभी हमसे मिलने आया करते थे और जब भी वे हमारे घर आते तो मेरे कमरे में ज़रूर आते और मेरे कमरे की हर चीज़ ये गौर से देखते। मेरी माँ से कहते, बेटी अब जवान हो गई है, इस पर नज़र रखना। ना जाने क्यों मेरे बड़े पापा मुझ पर शक करते थे। मुझे ये देखकर बहुत गुस्सा आता था, लेकिन मैं उनसे कुछ नहीं कहती थी। एक दिन जब वे हमारे घर आए तो मेरी माँ से कहने लगे, तुझे मेरी बात समझ में नहीं आती, मैंने तुझसे कहा है अपनी बेटी का ध्यान रखा कर, वे हमारा मुंह काला करके चली जाएगी, तब तुझे मेरी बात पर यकीन आएगा। ये सुनकर मेरी माँ उस दिन से मुझे अपने साथ सुलाने लगी। एक रात जब मैं अपनी माँ के साथ सो रही थी तो मुझे प्यास लगी। मैं पानी पीने के लिए उठी। जैसे ही कमरे के बाहर गई तो जो कुछ मैंने देखा, मेरे पैरों तले ज़मीन निकल गई। मेरे साथ वे सब कुछ हुआ है जिसने मेरी आत्मा को झंझोर कर रख दिया है। हम पांच बहनें थे। मैं सबसे छोटी थी, लेकिन मुझे मेरे घर का माहौल कुछ ठीक नहीं लगता था। मेरी माँ भी घर बदलती रहती थी। कभी हम एक शहर में रहते हैं तो कभी हम दूसरे शहर में चले जाते हैं। मेरी माँ मुझे घर से बहुत कम बाहर जाने देती थी। जब मैं उनसे पूछती तो वे मुझसे कहती थीं, हमारे ख़ानदान में लड़कियां बाहर नहीं जाती। उनकी ये बात सुनकर मैं सोचती थी कि शायद बड़े पापा की वजह से वे मेरे साथ ऐसा करती हैं, उनके डर से वे मुझे बाहर जाने नहीं देती हैं। एक वजह ये भी थी कि हमारे घर में कोई अपनी पसंद से शादी नहीं कर सकता था। सब शादी का फ़ैसला मेरी माँ करती थी। वे अपनी मर्ज़ी से जिसके साथ चाहती शादी कर देती थी। मैं भी बचपन से यही देखती आई थी। सोलह या अट्ठारह साल की होते ही मेरी माँ ने मेरी बहनों की शादी अपनी मर्ज़ी से कर दी थी और उनकी शादी के बाद ना वो कभी हमसे मिलने आए और ना हम उनके घर गए। मैं जब अपनी माँ से कहती हम दीदी से मिलने चलते हैं तो मेरी माँ बहाना बना दिया करती थी। वे कहती थी कि मैंने उनकी शादी बहुत अमीर घर में की है और वे वहाँ बहुत ऐश करती हैं, इसीलिए हमसे मिलने नहीं आती। मैं ये सोचकर खुश हो जाती, चलो मेरी दीदी खुश तो रहती हैं, लेकिन उनसे मिलने को मेरा बहुत मन करता था, लेकिन मैं मजबूर थी, उनसे नहीं मिल सकती थी। माँ की ये बात मुझे बिल्कुल समझ में नहीं आती थी कि वो आखिर मुझे दीदी से मिलने क्यों नहीं लेकर जाती हैं।
खैर, मैं ये सोच कर ही खुश हो जाती थी कि मेरी दीदी अपने पति के साथ खुश है। मेरे बड़े पापा दूसरे शहर में रहते थे, लेकिन वे हमसे मिल आते रहते थे। वे जब भी हमारे घर आते, माँ और बड़े पापा कुछ बातें करने लग जाते। मुझे समझ नहीं आती थी कि ऐसी कौन सी बात है जो वे हमसे छिपकर करते हैं। एक दिन मैंने सोचा, क्यों ना मैं भी छिपकर इनकी बातें सुनूं। जब वे दोनों कमरे में और मैं भी उनके पीछे पीछे चली गई और कमरे के बाहर दरवाजे से लगकर उनकी बातें सुनने लगी, लेकिन वे लोग बहुत हल्के बात कर रहे थे। मुझे उनकी सारी बातें तो समझ में नहीं आई, लेकिन सिर्फ इतना समझ में आया कि वे माँ से कह रहे थे, हमारे बिजनेस में बहुत नुकसान हो रहा है, तुम बिल्कुल ध्यान नहीं दे रही हो। इस पर मेरी माँ ने उनसे कहा कि तुम जितने पैसे देकर जाते हो उसमें ऐसे ही माल मिलेगा, अगर तुम्हें अच्छा माल चाहिए तो पैसे भी बढ़ा कर दो। ये बात सुनकर मैं अपने कमरे में आ गई। मैं अपने कमरे में जाकर यही सोचने लगी कि आखिर मेरी माँ और बड़े पापा ऐसा क्या काम करते हैं जो उन्हें फ़ायदा नहीं हो रहा है, जबकि हमारे घर में तो पैसों की कमी नहीं है, हर चीज़ यहाँ पर है। ऐसा कौन सा काम है जिनमें उन्हें फ़ायदा नहीं हो रहा है। मैं यही सोच रही थी कि बड़े पापा मेरे कमरे में आए और मुझे प्यार करने लगे और मुझे दो सौ देकर वहाँ से चले गए। उनके जाने के बाद मैंने अपनी माँ से पूछा कि आप और बड़े पापा ऐसा क्या काम करते हैं जिसमें आपको फ़ायदा नहीं हो रहा है। उस पर मेरी माँ ने कहा कि बेटी, अभी तुम छोटी हो, जब बड़ी हो जाओगी तो तुम्हें सब पता चल जाएगा। हो सकता है तुम ही मेरे बाद ये काम संभालो। मैंने अपनी माँ से खुश होकर कहा, माँ क्या मैं भी बड़े होकर काम करूँगी? तो मेरी माँ ने कहा, हाँ क्यों नहीं, आजकल की औरतें तो मर्दों से भी आगे हैं, फिर तुम काम क्यों नहीं कर सकती। माँ की ये बात सुनकर मुझे बहुत खुशी हुई। मेरी माँ बहुत अच्छी औरत थी, अनाथ लड़कियों को सहारा देती थी, उन्हें घर पर लाकर रखती और खिलाती पिलाती और जब उनकी शादी की उम्र हो जाती तो उनकी शादी भी करती थी। लेकिन कभी कभी मुझे माँ की बातें बहुत अजीब लगती थीं। खैर, अब मैं भी बड़ी होने लगी थी। मैं भी अब अपनी उस उम्र को पहुँच गई थी जिसमें लड़कियाँ बहुत सारे सपने देखती हैं, लेकिन उन्हें सही गलत की समझ नहीं होती है। एक दिन जब मैं बाज़ार जा रही थी तो वहाँ मुझे एक लड़का मिला। वे मुझे बहुत प्यार से देख रहा था, लेकिन मैंने उसे बहुत गुस्से से देखा। ये देखकर मुस्कुराने लगा। फिर जब मैं अपने घर वापस आई तो मेरे नंबर पर एक कॉल आई। मैंने फ़ोन रिसीव किया। सामने से कोई लड़का बोल रहा था। मैंने उससे पूछा कि कौन हो तुम, तो कहने लगा, तुम्हारा आशिक। सुनकर मुझे बहुत गुस्सा आया। मैंने उस लड़के को बहुत सुनाया और फ़ोन काट दिया।
फिर दूसरे दिन मेरे पास कॉल आई, उसी लड़के की थी। मैंने उससे कहा कि तुम्हें शर्म नहीं आती, ऐसे किसी लड़की को तुम परेशान कर रहे हो, तुम हर लड़की के साथ यही करते हो। तो उसने मुझसे कहा कि मैं हर लड़की के साथ ऐसा नहीं करता, तुम ही हो जो पहली नज़र में मेरे दिल में समा गई हो, तुम बहुत खूबसूरत हो, मैंने पहली बार तुम्हें बाज़ार में देखा था, तभी तुम पर अपना दिल हार बैठा था। इस पर मैंने उससे कहा कि ये तुम हो, तुम्हें मेरा नंबर कहाँ से मिला? तो उसने मुझसे कहा कि ढूंढने पर तो भगवान भी मिल जाते हैं, नंबर क्या चीज़ है। और वे कहने लगा कि मैं तुमसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ, अगर मुझे तुम नहीं मिली तो मैं मर जाऊँगा। अब शायद मेरे दिल में भी उसके लिए जगह बनने लगी थी। जब वे मुझसे प्यार भरी बातें करता तो मुझे ये सुनकर बहुत अच्छा लगता था, लेकिन मैंने माँ को इन सब के बारे में कुछ नहीं बताया था, क्योंकि मेरी माँ मेरा बहुत ध्यान रखती थी, मुझे हर चीज़ लाकर देती थी, किसी भी चीज़ के लिए उनसे कहना नहीं पड़ता था। ये देखकर मेरी बहनें भी नाराज़ होती और कहते कि माँ तुम इसके लिए इतना सामान क्यों लाती हो और हमारे लिए तो नहीं लाती। इस पर मेरी माँ कहती है कि ये मेरी सबसे छोटी और लाडली बेटी है, सबसे ज़्यादा खूबसूरत है, इसके नसीब से तो हमें बहुत कुछ मिलने वाला है। माँ की ये बात सुनकर मैं हैरान रह जाती, सोचती कि आखिर मुझसे माँ को क्या मिलने वाला है। इन्हीं दिनों बड़े पापा फिर से हमारे घर रहने के लिए आ गए और इस बार वे माँ से लड़ाई कर रहे थे और मेरी बहन को ले जाने के लिए बोल रहे थे। माँ उनसे कह रही थी कि वे अभी तुम्हारे साथ नहीं जा सकती। मेरी समझ नहीं आ रहा था कि वे मेरी बहन को कहाँ और क्यों ले जाना चाहते थे। माँ ने उन्हें कुछ पैसे देकर कहा, तुम ये पैसे लेकर यहाँ से जाओ और जब तक मैं ना कहूँ वापस इस घर में कदम मत रखना। वे पैसे लेकर बड़े पापा हमारे घर से चले गए। हमारे घर के पास एक लड़का था, जब भी मैं छत पर जाती थी वे मुझे देखकर मुस्कुराता और मैं उसको गुस्से में घूरती और अपने कमरे में आ जाती। जब भी मैं छत पर जाती थी या बाहर जाती वो हमेशा मुझे देखकर मुस्कुराता। उसकी मुस्कुराहट देखकर बहुत गुस्सा आता था। मैंने सोचा कि मैं इस लड़के की शिकायत अमित से करूँगी, जिससे मैं फ़ोन पर बात करती थी। उस दिन जब अमित का फ़ोन आया तो मैंने उस लड़के के बारे में अमित को सब कुछ बता दिया, लेकिन अमित को मेरी बात सुनकर बिल्कुल भी गुस्सा नहीं आया और वो कहने लगा कि मेरी जान तुम टेंशन क्यों लेती हो, वे जो कर रहा है उसे करने दो, तुम तो उसे इग्नोर करो। मुझे अमित की ये बात सुनकर उस पर बहुत गुस्सा आया और मैंने उससे कहा कि मैं तुमसे मोहब्बत करती हूँ और तुमसे ही शादी करना चाहती हूँ और मैं तुम्हें किसी ऐसे लड़के के बारे में बता रही हूँ जो मुझे देखकर मुस्कुराता है, मुझे परेशान करता है, लेकिन तुम्हें तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा। तुम मुझसे सच्ची मोहब्बत नहीं करते हो। अमित ने कहा, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, इसका मतलब ये नहीं है तुम्हें देखने वाले हर लड़के को जान से मार दूँ। और क्यों तुम खुद को बहुत ज़्यादा खूबसूरत समझती हो? तुमसे खूबसूरत लड़कियाँ भी इस दुनिया में हैं। हो सकता है वे लड़का तुम्हें ऐसे ही देखता हो, उसके दिल में कोई गलत बात ना हो। तुम तो यही सोचते हो कि मेरी खूबसूरती की वजह से वे मुझे देख रहा है। अमित की ये बात सुनकर मुझे बहुत बुरा लगा, मेरे तो जैसे दिल ही टूट गया। अमित से कहा कि तुम मुझसे मोहब्बत नहीं करते हो और आज के बाद मुझसे बात मत करना। ये कहकर मैंने फ़ोन काट दिया। सोचा था कि अमित मुझे खुद से कॉल कर लेगा। पूरा दिन बीत गया, अमित ने मुझे कॉल नहीं किया। मैं इतनी इंतज़ार में थी कि अमित मुझे ज़रूर कॉल करेगा। अमित तो मेरे बिना रह नहीं सकता, वो तो कहता है कि मैं तुम्हारे बिना मर जाऊंगा। मैं उसकी कॉल का इंतज़ार करती रही, अमित ने मुझे कॉल नहीं किया। मैं रोज़ यही सोचती थी कि हो सकता है आज अमित की कॉल आ जाए, लेकिन अमित तो शायद मुझे भूल गया था। लेकिन मैं अमित के प्यार में पागल थी, मैं उसे कैसे भुला पाती। मेरा किसी काम में मन नहीं लगता था, मैं घर के एक कोने में पड़ी रहती थी। ये देखकर मेरी माँ परेशान होती और मुझसे कहती कि तुमने अपनी क्या हालत बना रखी है, अपना ध्यान क्यों नहीं रखती। मैंने माँ से कहा, मैं ऐसी कोई बात नहीं है। माँ ने मुझसे कहा कि तुम एक काम करो, बाज़ार चली जाओ और अपने लिए कुछ खरीद कर लेकर आओ। बाहर जाओगी तो तुम्हारा मन भर जाएगा, तुम्हें अच्छा भी लगेगा। मैंने माँ से कहा ठीक है। उस दिन मैं बहुत समय बाद अपने घर से बाहर निकली थी। मैं अमित को भुला नहीं पा रही थी। न जाने अमित ने मुझे कैसे भुलाया होगा। अमित मेरे साथ टाइम पास कर रहा था। यही सब बातें सोच रही थी। मेरी नज़र एक मंदिर पर पड़ी। मैंने सोचा चलो दर्शन कर लेती हूँ। मैं मंदिर के अंदर गई, वहाँ पुजारी जी बैठे और मैंने अपने मन की शांति के लिए पूजा करवाई, उनका आशीर्वाद लिया और घर की तरफ चल पड़ी। तभी मेरी नज़र अमित पर पड़ी। अमित वहाँ एक लड़की के साथ शॉपिंग कर रहा था। मैं अमित के पास गई और उससे पूछा कि आखिर उसने मेरे साथ ऐसा क्यों किया। अमित ने मुझसे कहा कि तुम मेरा पीछा क्यों नहीं छोड़ देती, क्यों मेरे पीछे पड़ी हो।
मैं तुम्हें भुला चुका हूँ। ये बात सुनकर मैं हैरान रह गई और चक्कर खाकर गिर गई। उसके बाद जब मुझे होश आया तो मैं अपने घर पर थी। मेरी माँ ने मुझसे पूछा कि बेटी तुम्हें आखिर चक्कर कैसे आ गया था, तुम तो घर से बिल्कुल ठीक हालत में गई थी। मैंने कहा, कुछ नहीं माँ, शायद कमजोरी की वजह से मुझे चक्कर आ गया था। कुछ समय बाद जब मैंने अपना पर्स खोला तो मैंने देखा उसमें एक लेटर रखा हुआ था। मैं उसे देखकर सोचने लगी कि ये किसने रखा है। मैंने उसे खोलकर देखा तो उसमें लिखा था, क्या तुम्हारे आसपास के लोग तुम्हारे लिए सही नहीं हैं और जो तुम्हें तुम्हारे अपने लगते हैं तुम्हारे अपने नहीं हैं। तुम्हें अपना बहुत ख्याल रखना है, हर किसी पर नज़र रखनी है। और नीचे लिखा हुआ था कि तुम्हारा चाहने वाला। मैं समझ गई थी कि वही लड़का है जो मुझे छत पर देखकर मुस्कुराता है। मैंने सोचा कि शायद वे मुझे बहकाने की कोशिश कर रहा है, इसीलिए मैंने वे लेटर फाड़ कर फेंक दिया। मैं तो सिर्फ अमित के बारे में ही सोच रही थी कि कोई किसी के साथ ऐसा कैसे कर सकता है, कैसे उस धोखेबाज की बातों में आ गई और उसकी बातों में आकर मैंने अपनी माँ से झूठ बोला, अपनी माँ को धोखा दिया। मुझे अपने आप पर बहुत अफसोस हो रहा था। मैं सोच रही थी कि कोई भी लड़का किसी लड़की से प्यार मोहब्बत के वादे करके किसी दूसरी लड़की के साथ शादी कैसे कर सकता है, लेकिन अमित शायद ऐसा ही लड़का था, मेरे साथ अपना दिल बहला रहा था। मुझे एक ऐसे दोस्त की ज़रूरत थी जो मेरे दिल का हाल समझ सके, लेकिन मैं बिल्कुल अकेली थी। मुझसे बड़ी मेरी बहन थी, उसकी भी शादी हो चुकी थी और अब मेरी शादी का नंबर था। अमित के धोखे के बाद मुझे किसी लड़के पर भरोसा नहीं आ रहा था। मैंने अपनी माँ से कहा कि माँ मुझे शादी नहीं करनी। माँ ने कहा कि बेटी ऐसा कैसे हो सकता है, शादी तो तुम्हें करनी ही पड़ेगी। तुम तो मेरी बहुत खूबसूरत किस्मत की धनी बेटी हो, तुम्हारी वजह से तो हमारे दिन बदलने वाले हैं। माँ हमेशा यही कहती थी कि मेरी वजह से उनके दिल बदलने वाले हैं, मेरी वजह से उनकी किस्मत बदलने वाली है। लेकिन मुझे उनकी ये बात समझ में नहीं आती थी कि वे ऐसा क्यों कहती हैं। कुछ दिनों बाद बड़े पापा हमारे घर में आए। वे माँ से मिले और मुझसे भी मिले और जब मुझसे मिले तो मुझे बहुत गौर से देखने लगे। माँ से बोले, मैंने तुझसे कहा है कि इसे अपने साथ सुलाया कर, मेरी बात समझ में नहीं आती। मैंने कहा, ठीक है, मैं आज से इसे अपने पास ही सुलाऊंगी। एक दिन माँ के नंबर पर फ़ोन आ रहा था, लेकिन माँ किसी काम में लग रही थी।
उन्हें शायद फ़ोन की आवाज़ नहीं जा रही थी, लेकिन बार बार उनका फ़ोन बज रहा था। ये देखकर मैंने फ़ोन उठा लिया। जब मैंने फ़ोन रिसीव किया तो सामने से किसी आदमी की आवाज़ आई और वे कहने लगा कि मालिक अब और ज़्यादा इंतज़ार नहीं कर सकते, वे अपनी अमानत वापस लेने आ रहे हैं, तुम तैयार करो। इससे पहले मैं उससे कुछ पूछती, फ़ोन काट दिया। मैं सोच में पड़ गई कि माँ के पास आखिर ऐसी कौन सी अमानत है और किसकी अमानत है जो वे लेने आ रहा है और ये मालिक कौन है। मैं तो किसी मालिक को नहीं जानती थी। मैं सोचने लगी कि इस बारे में माँ से पूछूँ या नहीं, लेकिन मैंने माँ से कुछ नहीं पूछा। एक दिन जब मैं घर पर नहीं थी तो वे लड़का जो छत पर मुझे देखकर मुस्कुराता था मेरे घर पर आ गया। मैंने उससे कहा कि तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम मेरे घर तक आ गए। उसने मुझसे कहा कि मैं तुमसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ। मैं जानता हूँ कि तुम मुझे पसंद नहीं करती, लेकिन तुम यहाँ इस घर में सुरक्षित नहीं हो। मैं सिर्फ तुम्हें बचाने की कोशिश कर रहा हूँ। मैंने उससे कहा, तुम्हारा दिमाग तो ठीक है, तुम पागल तो नहीं हो गए हो? मेरे घर में और मैं यहाँ अपनी माँ के साथ रहती हूँ, भला मुझे आखिर यहाँ क्या परेशानी हो सकती है। उसने मुझसे कहा कि ये लोग तुम्हें बेच देंगे, तुम यहाँ से भाग जाओ। इतने में माँ घर पर आ गई और वे लड़का वहाँ से भाग गया। मैंने उसके बारे में ज़्यादा नहीं सोचा क्योंकि अब मुझे किसी पर भरोसा नहीं आ रहा था। जब माँ घर वापस आई तो उनके हाथ में बहुत सारा सामान था और वे बहुत खुश लग रही थी। वे मुझसे कहने लगी कि आओ बेटी, कमरे में आओ, मैं तुम्हें सारा सामान दिखाती हूँ जो मैं लेकर आई हूँ। फिर जब मैं कमरे पर गई तो वे मुझे सारा सामान दिखाने लगी, जिसमें बहुत सारे कपड़े, ज्वेलरी और शादी का जोड़ा भी था। माँ मेरा माथा चूम कर मुझसे कहने लगी कि बेटी, ये सब तुम्हारे लिए है। माँ की ये बात सुनकर मैं हैरान रह गई और मैंने माँ से कहा कि माँ, ये शादी का जोड़ा आप मेरे लिए क्यों लाई हैं? माँ ने बहुत खुशी के साथ मुझे बताया कि बेटी, कल तुम्हारी शादी है। माँ की ये बात सुनकर मैं उन्हें देखती रह गई और मैंने माँ से कहा, माँ, आप मेरी शादी इतनी जल्दी कैसे कर सकती हैं? मैंने तो आपसे कहा था मुझे शादी नहीं करनी। माँ से मुझसे कहा कि बेटी, शादी तो सबको करनी होती है। मैंने माँ से कहा, लेकिन माँ, मुझे अभी शादी नहीं करनी। मेरी माँ रोने लगी और मुझसे कहने लगी, ये बेटी, मैंने सारी ज़िंदगी तुम्हारा इतना ख्याल रखा है, क्यों तुम मेरी एक बात नहीं मानोगी? और जहाँ मैंने तुम्हारा रिश्ता किया है वे लड़का बहुत अच्छा है, बहुत अमीर है, तुम्हारा बहुत ख्याल रखेगा। माँ के आँसू देखकर मेरा दिल पसीज गया। मैंने कहा, ठीक है, जैसे आपकी मर्ज़ी। मेरी शादी का दिन आ गया और मैं दुल्हन बनी बैठी थी। हर बार की तरह इस बार भी हमारे घर में कोई मेहमान नहीं आया था।
ना हमारे घर की सजावट हुई थी। बहनों की शादी पर भी ऐसे ही हुआ था। मुझे लगता था कि हमारा तो कोई रिश्तेदार ही नहीं है। मेरी माँ और बड़े पापा मेरे कमरे में आए और मुझे देखकर बहुत खुश हुए और मुझे देखकर मेरी माँ से बोले, हाँ भाई, तूने तो आज मेरा दिल खुश कर दिया। आज हमारी सालों की मेहनत रंग लाएगी। तूने जिस तरह इस लड़की को आज तक संभाल कर रखा और उसकी कीमत आज तुम्हें मिल जाएगी। उन दोनों की ये बातें सुनकर मुझे वो लोग अच्छे नहीं लग रहे थे। मन के एक अजीब सी हलचल हो रही थी। इतने में एक बड़ी उम्र का आदमी हमारे घर में आया और घर में आकर मुझे अजीब नज़रों से देखने लगा। कहने लगा कि क्या खूब संभाल कर रखा है तुमने इस लड़की को, तुमने तो ऐसी गुलाब का खिला हुआ फूल बना दिया। इस पर मेरी माँ कहने लगी कि मैंने इस लड़की को बहुत सहेज कर रखा है, आज तो मैं इसकी मुँह मांगी रकम लगाऊँगी। ये सुनकर मेरे सर पर जैसे आसमान टूट पड़ा कि मेरी माँ मुझे कैसे बेच सकती है। उस आदमी ने नोटों की गड्डी निकालकर मेरी माँ के हाथ में रख दी और कहने लगा कि ये लो। ये सब कुछ सुनकर मुझे उस लड़के की याद आ गई और मैं सोचने लगी कि वे लड़का मुझसे बिल्कुल सही कह रहा था। मैंने वहाँ से भागने की कोशिश की, लेकिन बड़े पापा ने मेरा हाथ पकड़ लिया, उस बूढ़े आदमी के हवाले कर दिया। कहने लगे, जाओ, आज से तुम इसी के साथ रहोगी। इतने में वे लड़का पुलिस के साथ हमारे घर पर पहुँच गया। पुलिस ने मेरी माँ को और मेरे बड़े पापा को अरेस्ट कर लिया और उस बड़े आदमी को भी जो मुझे खरीदने आया था। पुलिस ने मेरी माँ और बड़े पापा से पूछा कि वे ये काम कब से कर रहे हैं। मेरी माँ ने बताया, मेरे पास जितने भी लड़कियाँ थीं वे सब अनाथ थीं। मैंने उनको कहीं ना कहीं से उठाया था या चुराया था। मैं इनको बहुत अच्छे से पालती पोसती और बड़ा करती और फिर उनको बेच दिया करती थी। मैं ये काम बहुत समय से करती चली आ रही हूँ। मुझे नहीं पता इन लड़कियों के माँ बाप कौन हैं और कहाँ हैं। पुलिस ने कहा कि तुम्हें शर्म नहीं आती, तुम एक औरत होकर ये सब काम कर रही हो। तुम्हारी जगह इस घर में नहीं बल्कि जेल में है। आज से तुम अपने किए की सज़ा भुगतोगी। पुलिस उनको अपने साथ ले गई और मैं कुछ देर तक वहीं खड़ी रही, जैसे मेरे अंदर जान ही ना हो। उसके बाद उस लड़के ने मुझे संभाला और सहारा दिया और मुझसे कहने लगा कि मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ, शादी भी करना चाहता हूँ, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? मुझे वे लड़का बहुत अच्छा लगा और उसकी वजह से ही आज मेरी जान बची थी। मैंने उससे कहा कि हाँ, मैं तुमसे शादी करूँगी। उसके बाद हम दोनों ने शादी कर ली। हम दूसरे शहर रहने चले गए, लेकिन मैं चाहती थी कि किसी तरीके से मेरे माता पिता का पता चल जाए कि मेरे माता पिता कौन हैं। मेरे अपने माँ बाप को ढूँढने के लिए पुलिस की मदद ली, लेकिन मेरे माता पिता का कोई पता नहीं चल पाया। मेरे पति ने मुझसे कहा कि तुम फ़िक्र मत करो, तुम्हारे माता पिता का पता चल जाएगा, एक दूसरे के साथ बहुत खुश रहते हैं और मैंने अपने अतीत को भुला दिया था।